हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का नालंदा इंस्टीट्यूट फॉर एक्सीलेंस में। आज के इस वीडियो में हम जानने का कोशिश करेंगे कि, कि आखिर Gandhi jii ने do or die का नारा क्यों दिया, अर्थात करो और मरो का नारा क्यों दिया। अब जी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे पहले तो यही इंपॉर्टेंट हो जाता है कि किसने do or die का नारा दिया, अर्थात करो या मरो का नारा जो है वो किसके द्वारा दिया गया। तो वो दिया गया था mahatma Gandhi के द्वारा। अब ये बहुत ही रोचक तथ्य है, हम बार बार सुनते हैं do or die, do or die, right. तो हमें पता होना चाहिए कि do or die देने के पीछे का उद्देश्य क्या था, आखिर क्यों गांधी को यह नारा देना पड़ा do or die. कोई भी स्लोगन जो होता है उसके पीछे एक स्टोरी छिपा होता है। तो history पॉइंट ऑफ व्यू से क्या स्टोरी है इस do or die का, वही इस वीडियो में हम जानने का कोशिश करेंगे। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब इसलिए सो that जैसे ही वीडियो अपलोड हो हमारे चैनल पर आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। नोटिफिकेशन मिलने के लिए आपको बेल आइकन में ऑल नोटिफिकेशन को दबाना होगा। आप बेल आइकन में ऑल नोटिफिकेशंस को दबाइए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए सो that video upload होते ही आपको रिसीव हो जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। यह वो उन्नीस सौ उनचालीस का समय था जब वर्ल्ड वार दो द्वितीय अर्थात द्वितीय वर्ल्ड वार की शुरुआत हुई थी। इन द मीन वाइल जो कांग्रेस जो थी, in 1932 the second world war broke out. In the meanwhile, the Congress had reluctantly decided to contest election in the provinces according to the Government of India Act 1935. उन्नीस सौ उनचालीस के समय था जब द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत हुई थी और उसी समय वही वो कुछ समय था जब कांग्रेस ने 1935 के अधिनियम के तहत चुनाव लड़ने का निश्चय किया था, बिलिंग था और प्रांतों में सरकार बनाने की कोशिश कर किया था। कांग्रेस ने अपनी सरकार बनाई भी, लेकिन Congress form Congress ministries were formed later resigned on the question of declaring India as a party to the war. Congress ने सरकार बनाई भी लेकिन वह रिजाइन भी दे दी। अब रिजाइन क्यों दे दी? Because on the question of declaring India as a party to the war. ठीक है, अब इंडिया को पार्टी डिक्लेयर कर दिए बार में, कौन पार्टी डिक्लेयर किसने किया? Congress ministries were formed and later resigned on the question of declaring India as a party to the war. अर्थात इस शब्द का कहने का मतलब ये हुआ कि इंडिया भी इस वार का हिस्सा होगा, ऐसा ब्रिटिश लोगों ने किया। इससे जो इंडियन लीडर्स थे वो काफ़ी अनॉयड थे, काफ़ी नाराज थे और उन्होंने डिसाइड किया कि हमारी जो सरकार है कांग्रेस, अर्थात कांग्रेस की प्रांतों में जो सरकार है वो रिजाइन करेगी। अब यहाँ से भी एक क्वेश्चन कभी-कभी पूछ दिया जाता है कि who celebrated as the Mukti Diwas, है ना, किसने मुक्ति दिवस के जब कांग्रेस ने रिजाइन किया था द्वितीय विश्व युद्ध के समय, तो कौन ऐसी पार्टी थी जो मुक्ति दिवस के रूप में मनाया था? आप कमेंट सेक्शन में इस आंसर को लिखकर हमें बताइए।
Gandhi did not want to jeopardize the war effort of the allies with the mass civil disobedience movement at this juncture. अब देखिए यहाँ क्या हुआ, तो इंडियन कांग्रेस ने तो भैया रिजिग्नेशन दे दिया, राइट। गांधी जो हैं वो ये नहीं चाहते थे कि जो ब्रिटिश की जो वार एफर्ट है, जो उसने कोशिश किया है जापान वगैरह से लड़ने के लिए, तो उसमें हम दखल दें। लेकिन इंडियन पॉलिटिकल लीडर्स, जो कुछ ऐसे पॉलिटिकल लीडर्स थे लाइक सुभाष चंद्र बोस, जवाहरलाल नेहरू, उनकी ये विलिंगनेस थी कि यही वो समय है जब हमको इसमें हस्तक्षेप करना चाहिए। क्यों? क्योंकि इंडिया को हमसे बिना पूछे हुए पार्टी टू द वार कैसे डिक्लेयर कर दिया। लेकिन Gandhi jii तो भैया कुछ और थे, है ना। Gandhi did not want to jeopardize the war effort of the allies with the mass civil disobedience movement at this juncture. वो ये नहीं चाह रहे थे कि इस समय, एट दिस जंक्चर, ठीक है, इस समय उनको कुछ किया जाए। लेकिन ऐसा नहीं था कि वो मतलब इस स्टेप से काफ़ी खुश थे। But he was not happy, he was but he was disappointed at the government lack of response, lack of response on the issue of self government. जो गवर्नमेंट की जो रिस्पॉन्स थी ना, एकदम कुछ ना बोलने की, सेल्फ गवर्नमेंट पर ना कुछ करने की ना बोलने की, उससे काफ़ी दुखी थे। वो ये नहीं चाह रहे थे कि हम इस वार का फ़ायदा उठाना चाहिए, हमें कुछ मूवमेंट करना चाहिए, हमें कुछ आंदोलन करना चाहिए, लेकिन वो बहुत ही दुखी थे इस बात से कि गवर्नमेंट कोई स्टेप नहीं ले रहा था उनके सेल्फ गवर्नमेंट के इशू पर। अब आगे क्या होता है उसे हम देखते हैं, जिसका कारण यह हुआ कि प्रोटेस्ट शुरू हो गया, है ना। अब आप, अगर आप कोई चीज़ नहीं करते, गवर्नमेंट कोई चीज़ नहीं करता है, जैसे अभी किसान आंदोलन चल रहा है, तो उसी के अकॉर्डिंग अब देखिए प्रोटेस्ट जो है स्टार्ट हो गया। तो protest took the form of satyagraha by individual, ठीक है, प्रोटेस्ट जो है सत्याग्रह का रूप ले लिया इंडिविजुअल के द्वारा, और इंडिविजुअल जैसा कि आपको पता ही है कि इंडिविजुअल होता है पहले, उसके बाद ग्रुप में बदलता है। तो individual converted into small groups, right. तो सबसे पहले individual, then small groups. The government remain unmoved, और अब तक गवर्नमेंट इतना होते हुए भी गवर्नमेंट ने कुछ नहीं किया। गवर्नमेंट इंडिया की आज़ादी के लिए कोई स्टेप नहीं ले रहा था। लेकिन वो कहते हैं ना कि सब चीज़ अच्छा नहीं होता है, but all was not well on the battle front for Britain. Britain की स्थिति ये हो गई थी कि now he has, Britain had to decide कि करना क्या है, क्योंकि जापान जो है ना, जापान और जर्मनी ये जो अलाई थे, ये अब किसी समय ब्रिटेन को हराने ही वाले थे।
अब उनको डर लग गया, इसीलिए द क्रिप्स मिशन क्या हुआ, the Cripps mission sent with the draft proposal to be implemented after war. Cripps mission को भेजा गया कि एक ये लेकर कि भैया बार जैसे ही खत्म होगा उसके बाद हम ड्राफ्ट प्रपोजल पर विचार करेंगे। इट लेफ्ट एवरीवन डिसअपॉइंटेड, लेकिन इसमें कुछ ऐसा था ही नहीं, तो इसीलिए सारे को डिसअपॉइंट कर गया। जो Simon commission, sorry Cripps mission जो आया था, जिससे सारे लोग डिसअपॉइंटेड थे। The danger from Japan was near. Japan अब कभी भी ब्रिटिश भारत को अपने कब्जे में लेने ही वाला था। And Gandhi, Gandhi felt that India should be left to its fate even if it led to anarchy. और गांधी ने यह तय किया कि अब इंडिया को जो है ना अपनी किस्मत पर, अपने इनके भाग्य पर छोड़ देना चाहिए, चाहे वो अनार्किज्म ही काहे क्यों न हो। And Britain should get out. कुछ भी हो जाए, चाहे वो इसे एनार्किज्म झेलना पड़े, लेकिन ब्रिटेन को यहाँ से जाना चाहिए। गांधी ने ये तय कर लिया भैया। 8 अगस्त 1942 का समय था जब Indian All India Congress Committee आठ, एट अगस्त 1942 में All India Congress Committee meet at Bombay and passed a Quit India resolution, Bharat छोड़ो आंदोलन पास किया। बॉम्बे की जो मीटिंग हुई ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी की, उसमें भारत छोड़ो आंदोलन का रिजोल्यूशन जो है पास हुआ। प्रपोज्ड और proposed starting of massive non violent struggle under Gandhi ji leadership, ठीक है। और उसमें तय किया गया, जो 8 अगस्त 1942 को बॉम्बे में जो मीटिंग हुई थी और जिसमें भारत छोड़ो आंदोलन का जो प्रस्ताव हो, पास हुआ था, उसमें massive non violent struggle, non violent अहिंसात्मक रूप से, राइट, हिंसात्मक रूप से नहीं, अहिंसात्मक रूप से स्ट्रगल Gandhi jii के लीडरशिप में प्रपोज हो गया। और यही वो समय था, भारत छोड़ो आंदोलन का ही वो समय था जब Gandhi jii ने डिक्लेयर किया। क्या डिक्लेयर किया? We shall either free India, या तो हम भारत को आज़ादी दिला कर रहेंगे, या डाई इन द अटेम्प्ट, या इस कोशिश में हम मर जाएँगे। अगेन रिपीट कर रहा हूँ, Gandhi ji declared we shall either free India और डाई इन द अटेम्प्ट, या तो हम भारत को आज़ादी दिलाकर रहेंगे या इस अटेम्प्ट में हम मर जाएँगे। We shall not live to the see the perpetuation of our slavery, हम ये गुलामी की दास्तां देखने के लिए जिंदा नहीं रहेंगे। Immediately Gandhi along with other Congress leader was arrested and protest and violent erupted.
इतना कहना था और ये सब होने के बाद तुरंत Gandhi jii और उनके सहपाठियों के साथ गिरफ्तार कर लिया गया और वायलेंस इरप्ट हो गया। बाद में इन्हें छोड़ा गया। So the gist of the story is कि जब भारत छोड़ो आंदोलन का समय था, जब गांधी ने भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत की, वही वो समय था जब Gandhi jii ने स्लोगन दिया कि do or die. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you for watching this video. If yet you have not subscribed my video, please subscribe my video to know more and more. Thank you.